Hey guys, welcome back to my channel. So आज मैं आप लोग के सामने लेके आई हूँ ये यम्मी भरते की रेसिपी जो ठंड में आपको बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने दो बैगन लिए हुए हैं। इन बैगनों में मैंने अच्छे से रिफाइंड ऑयल लगा के अच्छे से इन्हें भून लिया है और इसे गैस में भूनेंगे मीडियम टू लो फ्लेम में। ये देखिए, इस तरीके से अच्छे से भून लेंगे और इसकी स्किन निकाल के हम इस और अच्छे बारीक बारीक कट कर लेंगे इस तरीके से। यहाँ मैंने लिया हुआ है एक कटा हुआ प्याज, दो मिर्ची, लहसुन और दो कटे हुए टमाटर। और यहाँ जो मैंने भरते हैं उन्हें अच्छे से कट कर लिया है। अब यहाँ हम लेंगे कढ़ाई में तेल और इसमें डालेंगे जीरा। अब जब जीरे ये अच्छे से चटक जाएँगे तो अब इसमें डालेंगे हम लहसुन। लहसुन का कलर अच्छे से ब्राउन हो जाएगा तो अब इसमें डालेंगे हम मिर्ची। ये देखिए, और जो ये फ्लेम है वो आपको हाई रखना है ताकि जो तड़के की जो तड़का लगता है ना, उस टाइप का लगना चाहिए अच्छे से। ये देखिए, हमने मिर्ची ऐड कर लिया और प्याज ऐड कर लिया। अब प्याज को हम जब तक भूनेंगे जब तक वो ब्राउन हो जाए। ये देखिए इस तरीके से। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अब इसमें हमने मसाले ऐड कर लिए हैं। मसाले मैंने यूज़ किया है धना पाउडर और हल्दी पाउडर, और आप चाहें तो मिर्ची पाउडर भी यूज़ कर सकते हैं। आप अपने तीखे के हिसाब से इसमें आप मिर्ची डाल सकते हैं। ये देखिए, अब इसमें हम डालेंगे जो हमने भरते को कट किया हुआ था वो भरता डालेंगे। ये देखिए इस तरीके से हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से, ये देखिए कितना यम्मी लग रहा है ये, और ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट लगता है। आप इस ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। ये देखिए अच्छे से हमने इसमें चम्मच चला लिया। हम इसे एक दो मिनट तक अच्छे से और भूनेंगे। इसके बाद हमारा जो यम्मी भरता है वो तैयार है। आप इसे अच्छे से धना पत्ती के साथ आप इसे सर्व कर सकते हैं और ठंडी में गरम-गरम भरता तैयार है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा।